गुडिवनिंग स्टुडेंट्स गुडिवनिंग नमस्कार राम राम स्वागत है आप सभी का वेटिगन यूट्यूब चैनल पे मैं अनिल पुनिया आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ जल्दी से एक बार जुड़ें और बताएं कि आप सभी को आवाज आ रही है वेरी गुडिवनिंग सभी बच्चों को सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है परवीन रश्मी प्रिंस मनीश कछधारी बालक यूपीस्स एस्पेरेंट्स पुजा सभी को गुडिवनिंग सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है अभी हमने क्या किया भई देखो अभ पाइप और सिस्टन के बड़िया सवालों के साथ सुरुवात करेंगे प्रिविश येर क्वेस्टन को हम डिस्कस करने वाले हैं। गुड एवनिंग सभी बच्चों को जल्दी से एक बार क्लास को शेर कर दो वाई ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इस क्लास का लिंक पहुँच जाए वो भी क्लास को देखें। विश्वास बैच को सुरू किया है। विश्वास बैच आपको मिलेगा वैटिकन अप पे इसके लिए आपको वैटिकन अप डाउनलोड करनी है। आपको इसमें सब्जेक्ट वाईज फ्री मिलने वाले हैं तो जो बचे कम तयारी के साथ घबराए हुए हैं, घबराने की जरूर इतनी है, ये बैच जोईन करके आप अपनी तयारी को अच्छा कर सकते हैं। नमस्कार भई, नमस्कार पहले तो ये बताओ टाइम एंड वर्क का टॉपिक कैसा गया आप लोगों का। टाइम एंड वर्क का टॉपिक कैसा गया, नमस्कार सभी बच्चों को का स्वागत है। गुड इवनिंग भई, प्रिंस कुमार, रचना जी, नमस्कार भई, नमस्कार, मिश्टी, नमस्कार, सभी का, सभी बच्चों का हर्दिक स्वागत है। पाइप एंसिस्टन कितनी क्लासिज में कंप्लीट हो जाएगा, भई, दो क्लासिज में ही कंप्लीट कर देंगे पाइप एंसिस्टन को, दो क्लास में पूरा निप्टा देंगे, ना तो कोई कंसेप्ट बचेगा, ना कोई सवाल बचेगा, दो ही क्लास में अच्छे से पा पहला question ले आता हूँ, first question आपकी screen पे लेके आता हूँ, मैं यहाँ पे pipe and system का, pipe and system का पहला सवाल आपकी screen पे आएगा, पहला सवाल लग चुका है, लग चुका है वई, पहला सवाल आ गया है, जल्दी से पढ़ो रांसर बताओ क्या आएगा, जल्दी से पढ़ेंगे और आंस के से हम करने वाले हैं, अरे examiner के पास सवाल नहीं बचेंगे, कहां से दे, सब आता मिलेगा आप सभी को, सभी को सब आता मिलेगा, जी, नमस्कार भई, नमस्कार, very good evening, सभी बच्चों को आ गया है, पहला सवाल, तड़कता, भड़कता, pipe and system का, एक नलाट गंटे में टैंक को भर सकता है, दूसरा इसे 16 गंटे में क्या कर सकता है, भई, खाली कर सकता है, तो दोनों एक साथ खोल दिये जाएं, तो टैंक को भरने में लगा समय क्या है, यह हमें निकालना है, एक pipe 8 गंटे में भरता है, दूसरा pipe खाली करता है, तो माइनस लेंगे इसको हम, यह खाल तो आणसर आपका है यहाँ पे C option और इस तरीके से आप question को बड़े आराम से आसानी से solve कर पाएंगे जैसे हमने time and work के सवालों को किया ना ऐसे ही हम pipe and system के सवालों को भी निप्टाने वाले हैं ऐसे ही हम pipe and system के सवालों को भी करने वाले हैं बड़े अच्छे तरीके से ठीक है good evening सभी बच्चों को very good evening पहला question आप solve कर चुके हो ए बरता है आठ गंटे में B खाली करता है 16 गंटे में LCम लेंगे 16 आएगा 16 को 8 से भाग किया 16 को 16 से भाग किया आठ से भाग किया तो positive work है और 16 से भाग किया तो negative work है क्योंकि ये pipe खाली करता है भरता नहीं है, खाली करता है क्या भई, खाली करता है 2 बरेगा, 1 खाली हो जाएगा तो बचेगा 1, total काम 16 है एक से भाग कर दो आपका answer आजाएगा चलिए, सवाल नंबर 2 पे चलते हैं Q2 आपके सामने है जल्दी से आप इसको पढ़ें और स्वाल करके answer बताएं क्या आएगा Q2 आचुका है आपके सामने रामरा भाई, अनिकेत, रामरा मनीश, नांदल जी, आरती, सिवाज, साहिल, सभी को Good evening, सभी बच्चों का स्वागत है सभी बच्चों का स्वागत है पढ़ते रहिए शांदार तरीके से टॉपिक को एक एक करके निप्टाते रहिए अरे नंबर नहीं कटने देंगे गरंटी है हमारी ये गरंटी रहेगी नंबर नहीं कटेगा एक भी नंबर छीन लाएंगे सारे एक एक करके नंबर छीन लाएंगे कोई और भी मैथड है मैथड तो बहुत सारे हैं प्रिंस देशवाल जी बट इस मैथड से आप करोगे तो रेगुलर्डी के साथ सारे कॉश्चन होते जाएंगे फिर आपको हर टाइप के लिए नवैथड बदलना पड़ेगा देखो नमस्कार भाई भोलू पंडे जी नमस्कार गुड इवनिंग कुश्चुम दानी वेरी गुड इवनिंग चलिए देखिए क्या दे रखा है दो पाइप A और B आठ और दस गंटे में बर सकते हैं कि C 6 गंटे में खाली कर सकता है A भर सकता है कितने में 8 गंटे में B भर सकता है कितने में 10 गंटे में C खाली करने वाला है कितने गंटे में 6 गंटे में खाली कर सकता है LCM लेंगे कितना आएगा LCM लेलो भई LCM लोगे तो कितना आजाएगा 120 ले लेते हैं 8 से भाग करोगे 15 आएगा 10 से भाग करोगे 12 आएगा और 6 से भाग करोगे तो माइनस में 20 आएगा कितना भई? माइनस में 20 आएगा अब ध्यान से सुनो यहाँ पर आप देख पा रहे हो टोटल काम कितना है? 120 सारे मिलकर करेंगे सारे मिलकर करेंगे 27 में से 20 गटा होगे साथ आएगा टोटल काम 120 है तीनों मिलकर भरेंगे तो साथ से भाग कर दो अंसर क्या हो जाएगा? अंसर हो जाएगा 120 बटे साथ B option आपका अंसर B option आपका अंसर आजाएगा और इस तरीके से आप question को solve कर पाएगे ठीक है? यह आपका अंसर आजाएगा समझे भाई? यह आपका अंसर आजाएगा ऐसे आप question को solve कर पाएगे 120 by 7 बिलकुल सही जवाब यह सारे बच्चे एकदम बढ़िया पढ़ रहे हैं नमस्कार भाई, नमस्कार परवीन कौसिक जी स्वागत है आपका Vatican YouTube चैनल पर ठेक है? कर लोगे ऐसे A बरता है, 8 में B बरता है 10 में C खाली करता है इसलिए माइनस लिखा है खाली करता है, इसलिए क्या लिखा है भई? माइनस लिखा है, negative worker है यह negative, समझे? negative worker है, तो माइनस में आएगा इसका काम, यह 15 और 12 27 भरेंगे, और 20 खाली हो जाएगा, तो बचेगा क्या? 7 ही तो बचेगा, 7 बचेगा टोटल को 7 से भाग करो, आंसर आजाएगा सब का मिल कर, ठेक है आंसर आजाएगा, सभी का मिल कर, चलो, सवाल नमबर 3 पे चलते हैं वही सवाल नमबर 3, 3 के 2 पार्ट है वही, एक तो है एक्जाम में आया हुआ सवाल एक्जाम में आया हुआ सवाल जल्दी से पढ़ो और आंसर बताओ क्या आएगा जल्दी पढ़ो आंसर बताओ क्या आएगा, शाबास सारे बच्चे एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दो जिनोंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है क्लास को शेर कर दो जल्दी से very good क्लास को शेर करो सारे, शाबास क्लास कब सुरू हुई है क्लास हुई है जी 7 बज़े 7 से 8 का टाइम होता है डेली 7 बज़े से 8 बज़े का टाइम होता है डेली 7 से 8 पढ़ते हैं मैथ साथ बज़े से 8 बज़े तक पढ़ते हैं मैथ सरवंड कुमार जी, नमस्कार, रामा स्वागत है आपका सबसे पहले आंसर आया व viewers कच्छाधारी बच्चे का कच्छाधारी बच्चे का अंसर आगया पीके सर्मा, नेहा, प्रिंस सभी के अंसर आते जा रहे हैं बढ़िया पढ़ रहे हो, शाबास गुड मारिंग, रजनी जी वैरी गुड मारिंग A option आएगा चलो, देखो क्या दे रखा है A और B, 20 और 30 मिनट में भर सकते हैं दोनों को एक साथ कोल दिया जाये तो कितना समय लेगेगा HSSC Electrician का जो एक्जाम हुआ था ना, उसमें आया था ये सवाल क्या दे रखा है, A बरता है 20 में, और B बरता है 30 में, A बरता है 20 में, B बरता है 30 में LCM लेंगे तो क्या आएगा बर रहे हैं दोनों, बर रहे हैं तो LCM 60 आएगा, ये 3 है तो ये 2 है, टोटल काम 60 है, दोनों करते कितना है 5, 5 से भाग कर दो अंसर क्या आएगा भई, अंसर आजाएगा A option, ठीक है अंसर क्या आएगा बच्चे अंसर आजाएगा, A option और इस तरीके से आप question को solve कर पाएंगे ठीक है, इस तरीके से आप question को solve कर पाएंगे अंसर आपका A option आजाएगा समझे भई, अंसर आएगा A option और A option आप टिक करोगे तो आपको मिलेगा number पूरा ये था third question का पहला part अब लेके आते हैं third question ये है वही हमारी तरफ से तीसरा सवाल, जल्दी से आप इसको पढ़ेंगे और solve करके आंसर बताएंगे क्या आएगा जल्दी से solve करके आंसर बताएंगे क्या आएगा Good evening, सभी बच्चों को आप पहले करवा रखें हैं बिल्कुल करवा रखें भाई, करवा रखें अरे सवाल कोई ऐसा है जो ना करवाया हो सारे करवा रखें भाई, पेपर में आ रखा हो चाहे कहीं भी आ रखा हो Good evening, नमस्कार सारे बच्चे एक बार जल्दी से class को like करें और साथ में शेयर भी करें अपने friends के साथ ताकि सारे बच्चे एक साथ सीख पाएं, सुरुवात से सीख पाएं पढ़िये जल्दी से पढ़ो पढ़ो Very good, very good, शाबास पढ़ते जाओ भाई, पढ़ते जाओ बहुत अच्छे A option आएगा answer इसका भी A आएगा एक pipe A, 4 गंटे में बरता है एक pipe 8 अच्छा, एक pipe B BB tank में स्तापित है दोनों pipe मिलकर धाई गंटे में बरते हैं, कितने गंटे में धाई गंटे में बरते हैं, B अकेला कितने में बरेगा, देखो A बरता है, 4 गंटे में और A और B मिलकर बरते हैं डाई, डाई मतलब 5 बरते 2, LCM लोगे, तो क्या आएगा बही? LCM आएगा कितना? 20 आएगा 4 से भाग करो, और डाई से भाग करोगे, तो कितना आजाएगा? 8 आजाएगा, दोनों मिलकर कितना? 8 बरते हैं, जबकि A बरता है, 5, 8 में से 5 गटाओगे, तो B का आजाएगा, 3, टोटल काम कितना है? टोटल है, 20 बरता है, 3, तो आंसर आएगा 6 सही, 2 बटे, 3 किस option में है? ये भी पहले option में है, किस option में है ये भी आपका पहले option में है, तो आंसर आपका first option आएगा, ठीक है आंसर क्या आजाएगा भई? आंसर आपका first option आजाएगा, और इस तरीके से आप question को solve कर पाओगे, A अकेला बरता है 4 गंटे में, दोनों बरते हैं 5 गंटे में, A अकेला बरता है 4 गंटे में, दोनों बरते हैं, डाई गंटे में, LCM लोगे 4 गंटे का 20 आजाएगा, 20 को भाग करो 4 से, 20 को भाग करो डाई से, A भरता है, अकेला कितना भई? 5 यूनिट दोनों बरते हैं 8, 8 में से 5 गटाओ, B का आएगा B भरता है 3, टोटल है कितना? 20, 20 को 3 से भाग करो आंसर बनेगा कितना? 6 सही 2 बटे 3, क्या आजाएगा भई? 6 सही 2 बटे 3, यह आपका आंसर आजाएगा और इस तरीके से question को आप solve कर पाओगे, बड़े आसानी से LCM कैसे लिया? देखो, LCM लेने का तरीका भी बता देता हूँ कुछ बच्चे कह रहे है, LCM कैसे लिया? एक तो 4 है और एक ढाई है जब ऐसे हो ना और इनका LCM लेना हो LCM लेना हो, तो क्या करोगे? देखो, उपर वालों का LCM उपर वालों का तो LCM और नीचे वालों का क्या हो जाएगा? HCF ठीक है? LCM को HCF से बाग कर देना LCM आ जाएगा fractions में LCM को HCF से बाग कर देना HCF, LCM आ जाएगा आपका ठीक है? ऐसे कर सकते हो 4 और 5 का LCM क्या हैगा? 20, 1 और 2 का HCF क्या है? 1, तो टोटल मिलाकर LCM क्या हो जाएगा? LCM तो 20 बटे 1 मतलब 20 हो जाएगा 20 को 4 से बाग करो 20 को 20 से बाग करो A बढ़ता है 5 यूनिट दोनों बढ़ते हैं 8 यूनिट तो B कितना बढ़ेगा भाई? B तो 3 यूनिट बढ़ेगा टोटल कितना है? 20 20 को 3 से बाग कर दो आपका आंसर आजाएगा 20 को 3 से बाग कर दो आपका आंसर आजाएगा समझे? चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल आपके सामने लेके आते हैं ये था question number 3 अब आता है question number 4 4 जल्दी से पढ़ोगे और आंसर बताओगे क्या आएगा जल्दी से पढ़ोगे और आंसर बताओगे क्या आएगा 4th number question आपकी स्क्रेन पे आ चुका है जल्दी पढ़ो वई Very good Good evening सभी बच्चों को पढ़ते रहिए शाबास पढ़ते रहिए पढ़ते रहिए Very good क्या दे रखा है A और B एक टैंक को 45 मिनट में 45 मिनट में भरते हैं यदि A खाली करने खाली टैंक को एक घंटे में भरता है एक खाली टैंक को एक घंटे में भरता है तो B कितने में भरेगा B कितने में भरेगा यह हमें निकालना है B कितने में भरेगा ये हमें निकालना है जल्दी बताओ शाबास जल्दी बताओ वई जल्दी शाबास देखो A और B एक A और B मिलकर बरते हैं 45 मिनट्स में जबकि A अकेला अकेला बरता है गंटे 60 मिनट में LCM ले लो वई LCM लोगे तो क्या आएगा 180 इससे बाग करोगे 45 से बाग करो 4, 60 से बाग करो 3 दोनों मिलकर 4 बरते हैं A बरता है 3 4 में से 3 गटाओगे तो B बरेगा 1 टोटल कितना है? टोटल 180 है बरता है 1 तो कितने मिनट लगेंगे? 180 मिनट लगेंगे अरथात 3 गटे का समय इसको लग जाएगा अकेले को भरने में? किस option में है? ये है आपका B option में किस option में बच्चे? ये है आपका B option में और इस तरीके से आप कर सकते हैं इस टाइप के question को. time, speed, or distance कम आता है? जी क्या करें? कम आता है? करवा देंगे अरे मेरातन क्लास भी तो आएगी संडे को संडे को मेरातन क्लास का टॉपिक आप मुझे बता देना वही टॉपिक मैं मेरातन क्लास में लगा दूँगा ठीक है संडे को मेरातन क्लास का जो टॉपिक आएगा न topic रहेगा वही topic लगा दूगा जो topic आप डालोगे वही topic लगा देंगे ओके चिंता ना गरो जो भी topic आपको कमाता है उसके सारे previous year question मैं करवा दूगा ये मेरी जिम्मेदारी है ये मेरी जिम्मेदारी आप चिंता ना गरें उसकी ठीक है देखो दोनों मिलकर 45 minute में A भरता है 60 minute में LCM आएगा 180, 45 से बाग करो 4, 60 से बाग करो 3, 2 नों बरेंगे 4, A बरेंगा 3, 4 में से 3 गटाओ B का आएगा 1, total काम 180 है B बरता है 1, total हो जाएगे 180 मिनट और 180 मिनट के गंटे बना होगे तो 3 गंटे आजाएंगे बाई, क्या आजाएंगे बाई, 3 गंटे, तो answer आपका पार्ट पे चलते हैं, पांचमें सवाल के पहले पार्ट पे चलते हैं, पांचमें क्वेश्चन के भी दो पार्ट हैं, पांचमें क्वेश्चन के भी दो पार्ट हैं, सब टाइम स्पीड वाला ही करवा दे हैं, अच्छा टाइम स्पीड वाला ही करवा दे, करवा देंगे भाई, टाइम स्पीड वाला ही करवा देंगे, चिंता नागरो बस आप, चिंता नागरो टाइम स्पीड डिस्टेंस का टॉपिक ही लगा देंगे मराथन क्लास में, गुड इवनिंग सभी बच्चों को, वैरी गुड इवनिंग, नमश्कार, सबसे पहले आंसर आया वैक बच्चे मिलके, वैरी गुड शेर करो, लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जो बच्चे नए जुड़े हैं, जो बच्चे नए आए हैं आज, पहली बार जो क्लास देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बैल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि अगली क्ला क्लास के डाउट पूछने हूं तो क्लास के बाद कब पूछें बिलकुल क्लास के बाद साड़े बारा पुनेक के बाद पूछ सकते हो आप एक बजे के बाद आप पूछ सकते हो आराम से ऑफलाइन वाले बच्चे एक बजे के बाद काफी सारे बच्चे डाउट लेने भी आ पड़ते जाओ एक एक टोपिक को निप्टाएंगे अच्छे से A और B आठ गंटे में भर सकते हैं A भरने में 4 गंटे अधिक गंटे लेता है अच्छा A इसे भरने में 4 अधिक गंटे लेता है देखो A और B भरने में कितना टाइम ले रहे हैं 8 गंटे, ए 4 गंटे अधिक लेता है, तो 12 गंटे लेगा, अब समय का पता लगाएं, जब अकेला B भर रहा है, B अकेला भर रहा है, तो LCM लेलो भई, LCM आएगा 24, 8 से भाग करोगे, 3, 12 से भाग करोगे, 2, आपने क्या करना है अब, अब ध्यान से सुनो, अच्छा, समय का प अकेले B अतिरिक्त गंटे भर सकता है, अतिरिक्त गंटे भर सकता है, टैंक को, अतिरिक्त गंटे कितने लगेंगे, यह हमें निकालना है, तो कैसे करें, अब ध्यान से सुनो, B की Efficiency क्या रही है, एक, टोटल कितना है, टोटल है 24, एक के हिसाब से कितने में भरेगा, B भरे कुछ बच्चो को यह statement समझ नहीं आई होगी क्योंकि सवाल क्या है सवाल यह है समय का पता लगाएं अकेले बी कितने अतिरिक्त गंटे भर सकता है कितने अतिरिक्त गंटे में भरेगा यह मैं निकालना था find the time in how many extra hearts be alone can fill the tank भी अकेला कितने ज्यादा गंटे लेगा यह हमें निकालना था तो हमें क्या करना था इस 24 में से कितना गटाना है भाई आठ गटाना है रिजल्ट क्या आएगा रिजल्ट तो 16 आएगा रिजल्ट कितना आएगा भाई रिजल्ट आएगा 16 बड़ा ही आसान स अवाल है ध्यान से सुनो क्या दे रखा है भाई हमें क्या दे रखा है A और B मिलकर 8 गंटे में बरते हैं A 4 गंटे ज्यादा समय लेता है अतीरिक गंटे लेता है एक्स्ट्रा हार्स एक्स्ट्रा हार्स लेता है A अब ध्यान से सुनो A और B मिलकर 8 में बरते हैं तो A बरता ह 12 में, 4 गंटे ज्यादा, LCM लेंगे 24 आएगा, A और B 3 भरेंगे, B अकेला 2 भरेंगा, दोनों में से 2 गटा होगे, तो B की Efficiency एक आएगी, टोटल काम 24 है, B भरता है, एक तो कितने गंटे में भरेंगा भई, 24 गंटे में, सवाल ये है, B कितने एक्स्ट्रा गंटे लेगा, तो में से, B वाले में से 8 गटा दो, एक्स्ट्रा गंटे हो जाएंगे, 16 तो आंसर आजाएगा, C option, आंसर क्या आजाएगा, भई, आंसर आजाएगा, C option, ठीक है, ऐसे आप इस question को कर पाओगे, ये आपका रहेगा, यहाँ पे solution, समझे, चलो, आगे बढ़ते हैं, अब लेके आते हैं हम सवाल नंबर 5, ये 5 का, पांचमें question का पहला पाट था, अब आया है पांचमा question, अब आया कौन सा question भई, पांचमा question, इसको आप पढ़के जल्दी से आंसर देंगे, इसको पढ़ेंगे और जल्दी से आंसर देंगे, पढ़ेंगे और जल्दी से आंसर देंगे, के जो बच्चा ब्रांच पर पढ़ता है कैसे डाउट सोल करवा सकता है भाई वाटसब कर सकता है अमन सरमाजी वाटसब कर सकता है वाटसब के थुरू डाउट को ले सकता है वो बच्चा ब्रांच वाड़ा बच्चा पढ़ो जल्दी से शाबास कहां आएं क्लास के बाद रेनुजी बिल्डिंग 6 में आ सकते हैं अब क्लास के बाद बिल्डिंग 6 में आ सकते हैं अगला question पढ़ो जल्दी से बताओ क्या आएगा answer इसका और सारे बच्चे एक बार class को share करो very good class को share करें सभी बच्चे like करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें 27 आएगा इसका अंसर 27 विक्रम और प्रिंस ने लगा दिया है अंसर का अंसर की जड़ी लगा दिया वही अंसर की 27 27 के साथ जा रहे है रेनू, सुधीर, निशा, रूही ने भी अंसर लगाया है 27 very good भई बहुत अच्छे, शाबास अमन सर्मा सी आप्शन के साथ जा रहे है अमन सर्मा सी आप्शन के साथ जा रहे है शाबास, नेहा राठी सी आप्शन 27, बुलबुल 27, very good भई विक्की खरब सी आप्शन के साथ बहुत अच्छे क्या दे रखा है, A और B एक टैंक को 36 और 48 गंटे में बर सकते हैं, ये 36 में बर सकता है, तो B बर सकता है 48 गंटे में अब दोनों को 9 गंटे के लिए खोल दिया जाता है, अब ध्याग से सुनो सबसे पहले LCM लेलो भई LCM क्या आएगा, 144 भाग करेंगे 4 और बाग करेंगे 3, ठीक है दोनों को खोल दिया जाए, तो कितना बर रहे है, 7, कितने गंटे 9 गंटे खोल दिया, कितना बरेंगे, ये बरेंगे 63, कितना बरेंगे भाई ये बरेंगे 63 अब ध्यान से सुनो, यहाँ पे अगर आप लेखोगे, तो हमें क्या करना है इस में से इसको गटा लेना है गटा लो भई, 144 144 में से 63 गटा होगे तो कितना आजाएगा, 81 आजाएगा, ये किसने बरना है B ने, B बरता है 3 तो 3 से भाग कर दो, आंसर क्या आएगा भई, आंसर आजाएगा 27 गटे, C option एकदम सही, C option जिस बच्चे ने लगाया, उसका अंसर एकदम सही है, बिलकुल सही जा रहा है C option वाला बच्चा, ठीक है C option वाला बच्चा एकदम सही जा रहा है, ध्यान से सुनो, क्या दे रखा है, रिपीट कर देता हूँ A बरताए 36 गटे में LCM लेंगे 144, 144 को 36 से भाग करो, 48 से भाग करोंगे 3 आएगा 144, 144 को 36 से भाग करोंगे 4, 48 से भाग करोंगे 3, A बरता है 4 यूनिट तो B बरता है 3 दोनों भरेंगे कुल मिलाकर 7 यूनिट, दोनों ने कितने गंटे भरा भई, 9 गंटे तक भरा है, कितना 63 भर दिया है, उसके बाद 144 में से 63 गटाओगे, बचा हुआ है, 81, 81 को भरने के लिए कौन काम कर रहा है, B काम कर रहा है, तो B की Efficiency 3, 3 से भाग करो, आंसर क्या आएगा, आंसर आजाएगा 27, ठीक है, आंसर क्या आएगा चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेशन लेके आता हूँ, क्वेशन नमबर 6 आपके सामने आ रहा है, 6 आपके सामने आ रहा है, जल्दी से आप पढ़ेंगे, और सौल करने की करेंगे, कौसिस, क्या करेंगे भाई, कौसिस करेंगे, सौल करने की इसको, शाबास पढ़ो जल्दी से जल्दी पढ़ो very good सरजी राठी सर कल ठीक हो जाएंगे क्या हो जाएंगे भाई राठी सर ठीक हो जाएंगे बिल्कुल बेसिक से बता दो बेसिक से ही तो बताया है भाई बेसिक से ही बताया बताओ इसमें क्या अलग क्या है जान से सुनू A बरता है 36 गंटे में B बरता है 48 गंटे में दोनों का LCM लिया 144, 36 से भाग किया 48 से भाग किया ये बरता है 4 ये बरता है 3 दोनों बरेंगे 7 दोनों ने 9 गंटे बराया तो 7 के इसाब से 9 गंटे 63 बरेंगे 144 में से 63 भर चुके हैं क्या सी रहते हैं अब नंबर आ गया केवल B का A छोड़ के भाग गया A छोड़ के भाग गया A छोड़ के भाग गया ना A छोड़ के भाग गया तो क्या करेंगे भाई यहाँ पे A छोड़ के भाग जाएगा तो B भरेगा, 3 के हिसाब से अंसर आजाएगा, आपका कितना, अंसर आजाएगा 27, ठीक है, अंसर क्या आएगा भई, अंसर आजाएगा 27, और इस तरीके से आप question को solve कर पाओगे, ये था आपका question, चलिए, अगले question पर चलते हैं भई, अगले question पर चलते हैं, अगला सवाल आपके सामने आचुका है, जल्दी से पढ़ो, और आंसर बताओ, क्या आएगा, शाबास, जल्दी पढ़ो भई, very good, very good, शाबास, आगया, very good भई, चलो, देखो, एक pipe A और B टंकी को बढ़ने में, जबकि C खाली करने वाला pipe है, A और B बहतर और 90 मिनट में भर सकते हैं, A और B, A 72 मिनट में भर सकता है, और B भर सकता है 90 मिनट में, कितने मिनट में, 90 मिनट में C खाली करने वाला pipe है, क्या भई, C खाली करने वाला pipe है, समझे, अब ध्यान से सुनो, C खाली करने वाला pipe है, तीनो pipe एक साथ खोल दिये जाते हैं, तो टंकी 2 गंटे में भर जाती है मतलब तीनों पाइब एक साथ खोल दिये जाते हैं तो दो गंटे में भर जाती है A भरता है, B भरता है, C खाली करता है दो गंटे मतलब 120 मिनट में भर जाती है टंकी अब LCM ले लो भई अब क्या ले लो? LCM LCM लोगे तो कितना आएगा भई? LCM आजाएगा 360 LCM क्या आएगा? LCM आएगा 360 72 से भाग करो 5 90 से भाग करोगे 4 और भाई 120 से भाग करोगे तो कितना आएगा? 3 आएगा तीनों की efficiency आप देखोगे 3 है और इन दोनों की है 9 तो यहां से हमें क्या पता चलेगा? कि C क्या कर रहा है? C इसमें से यह माइनस कर दो भाई 3 में से 9 माइनस करोगे तो C की efficiency क्या है? C की efficiency माइनस 6 है C की efficiency क्या है भाई? माइनस 6 अब आगे देखो क्या दे रखा है? A और B को 12 मिनट के लिए खोल दिया जाता है फिर उन्हें बंद करके C को खोला जाता है A और B, A और B 9 बरते हैं, 12 मिनट में कितना बरेंगे, 12 मिनट में 108 बरेंगे, ये किसका काम है, ये काम है A और B का, अब किसको खोला गया है, C को, बरा गया है 108, वो खाली करता है 6, तो कितना समय लगेगा, 18 मिनट का समय लग जाएगा, किस option में है, ये है आपका C option में, किस option मे तो answer आपका क्या आजाएगा answer आजाएगा यहां से C option ठीक है जोम नहीं कर सकते है इससे ज्यादा जोम कर दिया ना तो यह मतलब आदा उपर चला जाएगा आदा नीचे आजाएगा दोनों उपर नीचे स्क्रीन में पहुँच जाएगा अगर जादा जोम कर दिया तो जादा अगर जोम कर देंगे तो उपर नीचे स्क्रीन में पहुच जाएगा ठीक है देखो द्यान से सुनो रिपीट कर देता हूँ question बढ़ा एच्छा सवाल है देखो द्यान से A बरता है 72 मिनिट में B बरता है 90 मिनिट में 3 बरते हैं 2 गंटे में 2 गंटे मतलब 120 मिनिट LCM लेंगे 360 आएगा 72 से बाग किया 5 90 से बाग किया 4 और 120 से बाग करोगे कितना हो जाएगा 3 अब ध्यान से सुनो यहाँ से अगर आप देखोगे तो हमें पता चला है 3 की Efficiency 3 है इन दोनों की Efficiency 9 है 3 में से 9 गटाएंगे तो C की Efficiency क्या आएगी भई C की Efficiency माइनिस 6 आएगी इसका मतलब C क्या कर रहा है 6 का 6 खाली कर रहा है हर मिनिट 6 खाली कर रहा है अब आगे क्या दिया A और B को 12 मिनिट खोला गया है A और B भरते कितना है 9 और 12 मिनिट में कितना भरेंगे 108 फिर इनको बंद करके C को खोल दिया इन दोनों को बंद किया और C को खोल दिया ये दोनों को बंद करेंगे C को खोलेंगे बरा कितना है 108 C खाली करता है भाग कर दो आपका अंसर क्या आजायेगा वै अंसर आजायेगा 18 मिनट ठीक है अंसर क्या आएगा बच्चे अंसर आजायेगा 18 मिनट इस तरीके से आप Queshan को 7 सवाल आपके सामने 7 सवाल आपके सामने जल्दी पढ़ेंगे और आंसर बताएंगे क्या आएगा साथवा सवाल आपके सामने पढ़ो जल्दी से और आंसर बताओ क्या आएगा very good सारे बच्चे एक बार class को share करो बही देखो class को share करो like करो जिन बच्चों ने अभी तक like नहीं किया है like और share तो बनता है like और share तो बनता है भाई कितनी अच्छी class चल रही है important question आपके चल रहे हैं important question आपके चल रहे हैं जी, पढ़िए जल्दी से और अगले सवाल को solve कीजिए अगले सवाल को solve कीजिए very good जल्दी पढ़े, शाबास next question को solve करें pipe A एक tank को 16 मिनट में भर सकता है pipe B 24 मिनट में खाली कर सकता है दोनों को एक साथ दोनों pipe को एक साथ खोल दिया जाए कितने मिनट बाद B को बंद किया जाए ताकि जिससे की tank 30 मिनट में भर जाए कितने मिनट में भई 30 मिनट में भर जाए ये हमें निकालना है कितने समय बाद कितने समय बाद किसको बंद किया जाए B को बंद किया जाएगी tank 30 मिनट में भर जाए ये हमें निकालना है बड़ा ही अच्छा question है, देखते हैं कौन answer करता है भई, परभात जी ने answer किया है, 20, prince का answer 20 है, अच्छा धार 21 पे जा रहा है भई, 20 answer बता रहे हैं काफी सारे बच्चे, B option के साथ कई है, बुल बुल जी, 18 के साथ जा रहे हैं, नेहा 21, रुही 21, चलो check करेंगे भई, अभी पता चल जाएगा किसका answer सही है, अभी पता चलेगा किसका answer सही है, A भरता है कितने में, A भरता है 16 मिनट में, और B खाली करता है 24 मिनट में, B खाली करता है 24 मिनट में, LCM ले लो भई, LCM आएगा 48, ये भरेगा 3, तो ये खाली करेगा 2, A भरता है 3, तो B खाली करता है 2, औ और B को बंद किया है बीच में किसको केवल B को बंद किया है केवल B को बंद किया है तो ए तो पूरा चला वहीं 30 मिनट ए पूरा 30 मिनट चलेगा तो कितना भर देगा 90 लेकिन भरना तो 48 था कितना एक्स्ट्रा भरा है एक्स्ट्रा देख लो कितना भरा है एक्स्ट्रा भरा ग इसका मतलब B को चलाया गया केवल 21 मिनट तक, कितने मिनट तक भई, 21 मिनट तक, ये आपका अंसर आएगा, 21 जिसने लगाया उनका सही है, 21 जिसने लगाया उसका अंसर एकदम सही है, वो सही ट्रैक पकड़के बैठा है, जिसने अंसर लगाया है 20, ठेक है, 20 वाले का अंसर ब बीच में B को बंद किया तो A तो पूरा 30 मिनट चलेगा, A चलेगा पूरा 30 मिनट, A 30 मिनट में कितना भरेगा, 90 भरेगा, भई A ने 30 मिनट तक 90 भरा, अब यहां से अगर हम देखें, बढ़ना तो 48 था, भरा है इसने 90, कितना एक्स्ट्रा भर दिया, 42, यह 42 क्या हुआ है, य तो 2 से बाग करो, कितना आएगा, 21 आजाएगा, तो अंसर आपका क्या रहेगा, भई, 21, ठीक है, A option आपका अंसर आएगा, यह था आपका सात्वा question, चलिए बढ़ते हैं आठवे question की तरफ, आठवा question हमारा स्क्रीन पे लगाया जाए, आठवा question बिल्कुल ऐसा ही है, जल् से solve करके बताओ, आठवे question का answer क्या दोगे, आठवा question जल्दी करो, very good, जल्दी पढ़ो और answer बताओ, क्या आएगा, आठवे question का, class को like करें, जिन बच्चों ने अभी तक like नहीं किया है, share करें, जिनोंने अभी तक share नहीं किया है, very good, झाट करें, जिन जहीं किया है, जिन अर्वे, आए है दो, पर वे won।क किसको बंद किया है रही देखो दुबारा से सुनो आवाज बंद हो गई थी द्यान से सुनो A बरता है 36 मिनट में और B बरता है 48 मिनट में ठीक है LCM लेंगे 144 आएगा अब यहां से अगर आप देखोगे तो A की Efficiency 4 है और B की Efficiency 3 है A बरता है 4 यूनिट तो B बरता है 3 यूनिट A बरता है 4 यूनिट आवाज आरी है गुड इवनिंग भाई गुड इवनिंग माइक बंद हो गया था अब आवाज आरी हो गया अच्छे से अरे अब तो आवाज आ रही है भाई जी चलो अब देखो A बरता है 4 यूनिट B बरता है 3 B को बंद किया तो A तो चला है पूरा 27 मिनट 27 मिनट चला है तो कितना बरा है 108 टोटल कितना है 144 108 घटा हो गई 108 घटा हो गई इसमें से कितना आएगा 36 आएगा किसने बरना है B ने बरना है B कितना बर रहा है B तीन बर रहा है तो तीन से भाग कर दो answer क्या आएगा answer आएगा 12 मिनट answer क्या आएगा बच्चे answer आजाएगा 12 मिनट और इस तरीके से आप question को solve कर पाओगे, ठीक है, इस तरीके से आप question को solve कर पाएंगे, answer आपका आजाएगा 12 minute, ठीक है, answer क्या आएगा बच्चे, answer आएगा 12 minute, A भरता है 36 में, B भरता है 48 में, LCM लोग 144, A भरेगा 4 unit, B भरेगा 3, B को बंद कर रखा है, किसको बंद किया है, B क B को अगर बंद किया है, तो A तो पूरा time चला, पूरा time क्या है, 27 minute, 27 minute में A कितना बरेगा, 108 बरेगा, 27 minute में A बरेगा, 108, 144 में से 108 घटाओ कितना आएगा, 36 आजाएगा, अब यह 36 कोंड बरेगा, जिसको पहले बंद कर दिया था, उसीने तो बरा है, उसके efficiency से भाग कर दो time आजाएगा, 12 minute, ठीक है, time क्या आएगा भाई, 12 minute, आठवा question कर चुके हैं, 9 सवाल पर चलते हैं, अब आता है 9 question, 9th question, जल्दी से आप पढ़ेंगे और आंसर बताएंगे, क्या आएगा, सवाल नंबर 9 आगया है आपके सामने, जल्दी से पढ़ो और आंसर बताओ, क्या आएगा, और देखो, likes की संख्या तो बढ़ानी पड़ती है, भाई, बढ़ानी बनती है, likes and share तो आप करते रहें, तो भाई, मजा आता रहेगा, likes से पता चलता है, class कैसी चल रही है, माहूल कैसा है, class का माहूल कैसा है, ये class से ही तो पता चल रहा है, आमे, LCM कैसे लेते हो सर, भाई, LCM, LCM लेने की, तो भाई, हमने, हमारी तो practice ज्यादा हो रखी है, हमारी तो practice ज्यादा हो रखी है, बाकी हम क्या करते हैं, जो भी number होता है, उनमें से बड़े number को उठा लेते हैं, बड़े के multiple check करते हैं, जो बड़े के multiple, छोटे से भाग हो जाते हैं, उसी को LCM म पाइब बता रहे हैं बच्चे गुड इवनिंग भाई वैरी गुड इवनिंग अंजली देवी जी गुड इवनिंग स्वागत है सभी बच्चों का सभी बच्चों का स्वागत है Pipe&System का महुल चल रहा है वई पी भरता है 12 में पी कितने में भर रहा है 12 में और क्यों कितने में भर रहा है क्यों बर रहा है 16 में अब क्या हुआ दोनों को एक साथ खोल दिया जाए किस समय पी को इस बार पहले वाले को बंद कर रहे हैं ताकि तंकी कितने मिनट में भरे? 8 मिनट में भरे LCM ले लो भई LCM लो गे तो 48 आएगा 12 से 4 16 से 3 अब की बार पहले वाला बंद हुआ है तो दूसरा चलेगा 8 के 8 मिनट 8 के 8 मिनट चलेगा कितना भरेगा? 24, 48 में से 24 घटा होगे तो 24 ही आएगा ये किसने भरा है? ये पीने भरा है कितने के हिसाब से? 4 के हिसाब से तो कितने मिनट भई? ये भरा गया है 6 मिनट तक इसका मतलब पी को बंद किया गया है कितने मिनट में? पी को बंद किया गया है 6 मिनट में ठेक है? पी को बंद किया गया है कितने मिनट में भई पी को बंद किया गया 6 मिनट के बाद समझें तो ये आपका question number 9 भी इस तरीके से हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं question number 10 पे आते हैं question number 10 आपके लिए लेके आता हूँ ऐसा ही एक और अच्छा सवाल आपके लिए लेके आए हैं पढ़िए इसे और बताईए जल्दी से क्या आएगा अब बारी-बारी का इसाब करेंगे जल्दी बताओ क्या आएगा answer नमस्कार भाई सभी बच्चों का स्वागत है good evening जो बच्चे लेड जुड़े हैं उनको बता देता हूँ देखो class का समय पता है क्या है class का समय है 7 बजे से 8 बजे 7 बजे साथ बजे से 8 बजे के बीच में हम मिलते हैं math का जादू बिखेरते हैं जो बच्चे को math कमाता होता है न उसको आने लग जाएगा रेगूलरडी के साथ class लगाने लग जाओ नमबर नहीं गटेगा इसकी गःण्टी रहेगे नमबर ना कटने की गःण्टी रहेगी भई ना कटने की गारंटी रहेगी नंबर नंबर नहीं कटेगा पढ़ो जल्दी से अगले सवाल का अंसर करो शाबास अगले सवाल का अंसर करें सभी बच्चे पढ़ो पढ़ो शाबास एक बार वीडियो रोक कर इनकी गुड इवनिंग और राम राम लेलो गुड इवनिंग वह गुड इवनिंग सभी को गुड इवनिंग सभी को राम राम सभी को नमस्कार सभी का स्वागत है सभी बच्चे अच्छे से पढ़ रहे हैं और सभी को आशिरवाद है सभी का टेस्ट पास होगा अच्छे नंबर आएंगे गुरूप D में गुरूप C का स्कोर अच्छा रहा है गुरूप C में अच्छी मैनत की थी ग्रूप D में भी अच्छी मैनत कर रहे हैं, अच्छे marks लेके आएंगे, very good evening, 110 आएगा, शाबास, देखो, A भरता है 10 गंटे में, A भरता है 10 गंटे में, और B खाली करता है 12 गंटे में, A भरेगा 10 गंटे में, B खाली करेगा 12 गंटे में, सबसे पहले लेंगे LCM, LCM लेंगे तो क्या आएगा, 60 आएगा, ये भरेगा 6, ये खाली करेगा 5, अब क्या हुआ, अब ये बारी बारी से भर रहे हैं, कैसे भर रहे हैं, बारी बारी से, पहले A भरेगा, फिर B भरेगा, पहले A भरेगा, फिर B खाली करेगा, फिर A भरेगा, फिर B खाली, ऐसे बारी बारी स इसाब चल रहा है तो कैसे करेंगा, ध्यान से सुनो, पहली मिनट छे बरा जाएगा, फिर पाच खाली होगा, फिर छे बरा जाएगा, पाच खाली होगा, दो गंटे की अगर आप बात करते हो, दो गंटे की अगर आप बात करते हो, तो दो गंटे में कितना बरा जाएगा, के अब ध्यान से सुन लो, जब भी ऐसा केस आये ना, एक भर रहा है, एक खाली कर रहा है, एक भर रहा है, खाली कर रहा है, तो टोटल में से पोजिटिव को घटा लो, आखरी मिनिट बढ़ने वाली होगी, खाली करने वाला नहीं हो सकता, आखरी मिनिट बढ़ने वाली होगी, तो यहाँ पे आपने क्या करना है ऐसे में आप क्या करोगे टोटल में से पोजिटिव घटाओगे कितना आएगा चववन आएगा इधर भी 54 से गुणा कर दो और इधर भी 54 से गुणा कर दो यह हो जाएगा 108 कितना हो जाएगा भाई 108 गंटे और 108 गंटे में कितना बरा गया? 54 अब अगली जो मिनेट आएगी एका नंबर आएगा वो 6 बरेगा 6 बरेगा तो 109 गंटे में अगले गंटे एका नंबर आएगा 6 बर देगा कितने बरेगे? 60 टोटल भी कितने दे? 60 तो अंसर आपका क्या हो जाएगा? अंसर आजाएगा 109 ठीक है? अंसर क्या हैगा बच्चे? अंसर आजाएगा 109 और इस तरीके से आप question को solve कर पाओगे आसानी से ठीक है? इस तरीके से आप question को आसानी से solve कर पाओगे इसमें मैं आपको direct भी बता देता हूँ जब भी ऐसा case आजाए कि एक भरने वाला है एक खाली करने वाला है एक भरने वाला है एक खाली करने वाला है और बारी-बारी से चलाए गए हैं कैसे चलाए गए हैं? बारी-बारी से पहले बरने वाला फिर खाली करने वाला ऐसा है और इनका अंतर आपको क्या दिख रहा है एक का अंतर है एक का ही मिलता है mostly एक का अंतर है तो आप क्या करो जो टोटल है उसमें से positive को गटाओ इसका double करके 1 जोड दो क्या इसका डबल करके एक जोड़ दो यह हो जाएगा 54 गुणा 208 उसमें एक जोड़ोगे तो अंसर आपका क्या आएगा वई आंसर आपका 109 आजाएगा केस ओप्शन में है यह आपका सी ओप्शन में डारेक्ट ऐसे भी आप कर सकते हो ठीक है डारेक्ट ऐसे भी आप कर सकते हो यह भी आपका अंसर आजाएगा समझें यह भी आपका अंसर आजाएगा देखो रिपीट कर देता हूँ कुछ बच्चे कह रहे हैं सर रिपीट कर दो रिपीट कर देते हैं A बरता है 10 और B बरता है 12 बी खाली करता है 12 में, LcM लेंगे 60 आएगा, A बरेगा 6, B खाली करेगा 5, अब दोनों बारी-बारी से भर रहे हैं, बारी-बारी से, पहले A को चलाया, फिर B को चलाया, फिर A को चलाया, फिर B को चलाया, दो गंटे में कितना इसाब हुआ भाई, दो गंटे की अगर आप ब बरा जा रहा है, दो गंटे में बरा जा रहा है, एक युनिट, दो गंटे में अगर एक युनिट बर रहे है, तो टोटल हमें बरना है साथ, तो साथ से गुणा करेंगे तो गलत हो जाएगा क्योंकि लास्ट वाली मिनिट भरने वाले की है लास्ट वाली जो मिनिट है ना वो भरने वाले की है तो आप क्या करोगे साथ में से इसको गटा लो पोजिटिव वाले को गटा लो 60 में से, टोटल में से positive घटा होगे, 54 आएगा, दोनों तरफ 54 से गुणा कर दो, कितना हो गया, 108, यहाँ पे हो गया, 54, अगली जो मिनट होगी, A का नंबर आएगा, अगला जो घंटा होगा, मिनट नहीं है, घंटे हैं, अगले जो घंटे होंगे, वो A के होंगे, A भरेगा, 56, 54, 60, साथ टोटल बरा गया, एग घंटा और इसमें जोड़ दो कितने आ जाएंगे, 109, अगर आप इसको डारेक्ट करना चाहते हो, तो डारेक्ट में क्या करेंगे भई, डारेक्ट में आपने क्या करना है, आपने बस यह देखना है, एक भरने वाला है, और एक खाली कर रहने वाला, दोनों का difference भी वन यूनिट है, अब यहां से अगर आप देखोगे, दो गटे कहाँ से आए, एक बच्चा गहएड़ा दो गटे कहाँ से, यह पहला गटा यह दूसरा गटा, एक गटा यह ए एक यह तो टोटल होगे दो गटे, टोटल क्या होगे बच्चे, द एक एड़ कर देंगे तो क्या आजाएगा आपका अंसर आजाएगा और इस तरीके से आप question को solve कर पाओगे चलो अगला सवाल लेके आता हूं question number 11 11 number सवाल लेके आते हैं इस बार तीन pipe है मैं बड़े ध्यान से भरना इस बार तीन है दो बढ़ने वाले और एक खाली करने वाल समझा गया ना? चलो अची बात है जल्दी से एक बार class को share करदो सारे बच्चे और like कर दो जिन बच्चों ने अभी तक like नहीं किया है देखो live ज्यादा है like कम है likes की संख्या जल्दी से increase करो सारे बच्चे, very good like और share तो बनता है, like और share तो बनता है देखो, करो जल्दी से, शाबास! वारे गूड! सब्डूचे हैं, spiritual meaning. सभी बच्चों का स्वागत हैं, आशुतोश, मोनी, नमस्कार भाई, नमस्कार. डेली सात बजे मिलते हैं, भाई हम. साथ से आट का समय होता है. साथ से आठ का समय होता है अब ये आखरी मिनट्स कुछ बचे हुए हैं तो आखरी मिनट्स में कुछ और मैतोपूर्ण सवाल हम करने वाले हैं बताओ जल्दी से क्या आएगा सारे बच्चे साथ बजे पहुंच जाया अगरो साथ बजे का अलारम लगा लो भई साथ बजे का गुड इवनिंग भई पिंकु कुमारेजी गुड इवनिंग पढ़िये जल्दी से बताइए क्या आएगा इसका अंसर 167 आएगा चलो चेक करते हैं देखो A भरता है कितने में? A भरता है 20 में B भरता है कितने में? 30 में और C 15 गंटे में खाली कर सकता है C कर सकता है 15 गंटे में खाली LCM लोगे कितना आएगा? LCM तो 60 आएगा 20 से 3, 30 से 2 और 15 से आजाएगा माइनस 4, 15 से क्या आएगा भई? माइनस 4, यहाँ पे क्या हो रहा है? ध्यान से सुनो यहाँ पे क्या है? तीन पाइप है अब अब तीन पाइप है तो इसके केस में आपने क्या करना है? इसके केस में भी आप positive work को माइनस करेंगे positive work यह दोनों है आखरी minutes में यह दोनों काम करने वाले हैं यह आपकी बुद्धी में बैठ जाना चाहिए जब pipe को टंकी को बरा जा रहे न तो आखरी minute बढ़ने वालों के नाम होती है आखरी minute किसके नाम होगी? बरने वालों के नाम होगी तो बरने वाले तो 5 बरेंगे 60 में से 5 गटाओगे 55 आएगा तीनों जब बरेंगे न एक गंटा इसका एक इसका और एक इसका सारे भरेंगे तो कितना बरा जाएगा एक बरा जाएगा कितने गंटे में एक बरा जाएगा तीन गंटे में ठीक है और बरने कितने है वही 60 में से 5 गटाओ 55 55 से इधर गुणा करो 55 से इधर गुणा करो ये कितना हो गया ये हो गया 165 कितना हो गया भई, 165 में 55 बरा जाएगा, फिर A का नंबर आएगा, और फिर B का नंबर आएगा, मतलब अगले 2 गंटे में, अगले 2 गंटे में कितने बरे जाएगे, अगले 2 गंटे में, 2 गंटे में बरे जाएगे, टोटल 5, और जोडो गे तो अंसर क्या हो जाएगा, अंस अब करना है थीक है इस तरीके से आप क्षेशन को सॉल कर सकते हैं काफी सारे बच्चों ने बिल्कुल साही जवाब दिया है इस बार हमें 3 से गुणा करना था क्योंकि 5 तीन है इस बार हमें किस से गुणा करना है भाई तीन से गुणा करना है क्योंकि पाइप कितने हैं पाइप तो तीन है भई पाइप तीन है जैन भाइप नमश्कार राम राम सभी बच्छे जो अभी लेड जुड़े हैं बता देता हूँ साथ बजे क्लास सुरू होती है वै कितने बजे साथ बजे क्लास सुरू हो जाती है और आठ बजे खतम हो जाती है आठ बजे चलता है हरियाना जी के का राज हरियाना जी के वै दोनों subject important है हरियाना जी के 25 नमबर की मैथ आएगा 15 नमबर का total 40 नमबर साथ बजे से नो बजे के बीच में हो जाएंगे आपके, साथ बजे से नो बजे के बीच में हो जाएंगे आपके, ठीक है, ओके, हाँ, दो गंटे देखो, 40 नमबर पके आपके, ग्यारा क्वेस्चन हम कर चुके हैं, बारवा क्वेस्चन मैं आपको दिखा देता हूं, तो जल्दी से बताओ इसका अंसर क्या आएगा शाबास जल्दी करो बई और जो बच्चे अभी तक लाइक नहीं करके वैटें लाइक तो कर दो कितनी अच्छी क्लास चल रही है माहोल कितना शांदार चल रहा है एक ही यूनिट बनेगा क्या एक ही यूनिट हाँ अब यहाँ पर खाली करने वाला नहीं है कोई भी सारे भरने वाले हैं क्या भाई सारे भरने वाले हैं ए बरता है दस गंटे में बी भरता है 16 गंटे में LCM लोगे कितना आएगा LCM लेलो भाई LCM आएगा 80 ये बरेगा 8 ये बरेगा 5 अब ध्यान से सुनों यहाँ पर दोनों भरने वाले हैं खाली करने वाला कोई भी नहीं है एक भी नहीं है यहाँ पर खाली करने वाला पहले गंटे 8 बरेगा फिर 5 बरेगा दो गंटे में कितना बरा गया अरे दो गंटे में तेरा बरा गया तेरा का मल्टीबल देखो इससे छोटा कितना है तेरा का छे गुणा है कितने गुणा छे गुणा तो छे से यहां गुणा करो छे से यहां बारा गंटे का काम हो गया कितना भाई 12 गंटे का काम हो गया, 78, अब ध्यान से सुनो, काम कितना रहता है, काम रहता है, 2, नमबर किसका है, 8 वाले का, 8 से भाग करो, कितना टाइम लगेगा, 1 वटे 4, 12 गंटे ये, 1 वटे 4 ये, तो अंसर आजाएगा, 12 सही, 1 वटे 4, किस option में है वई, C option में है, किस option में है, C option में, इस तरीके से आप इस question को solve कर पाएंगे ये आपका answer आ जाएगा ये था आपका सवाल number 12 जो आपने किया बड़े अच्छे तरीके से अब एक question मैं आपको homework के लिए दे देता हूँ ये सवाल आप homework में लेके जाएंगे घर से करेंगे और सारे बच्चे कल मिलेंगे कितने बजे साथ बजे कितने बजे मिलेंगे वई साथ बजे मिलने वाले हैं कल सारे बच्चे अभी जाते जाते सारे बच्चे क्लास को share करेंगे like करेंगे channel को subscribe telegram channel को join करके ये PDF आप download कर सकते हो क्लास कैसी रही? offline comment section में भी डाल देना यहां भी डाल देना अभी अभी just इसके एक मिनट बाद ही एक ही मिनट में परदी पैल सर की हरियाना जी के की क्लास आने वाली है उस क्लास को आप attend करेंगे उस क्लास को आप जोईन कर लेंगे रेनु जी कल यहीं से repeat कर देंगे आपका यह question वहीं से चालू कर देंगे साथ बज़े पहुंच जाया अगरो सारे बज़े ओके बाई बाई थैंक यू टेक केर गुड नाइट वे नाइस डे आपका दिन आपकी रात सब सुब हो